नमश्कार दोस्तो वेलकम टो आसे अस्ट्रोलाजी मैं नीतु सिंग दोस्तो आज की वीडियो में आपको बताने जारे हैं फिटकरी से जुड़े कुछ उपाए, कुछ चमतकारी उपाए, कुछ डोटके जो हमारे जीवन की बहुत सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्फ कर सकते हैं चाहें वो प्रॉब्लम धन संपदा से जुड़ी हो या फिर नजर दोस्त से जुड़ी हो या फिर वास्तो दोस्त से ही क्यों न जुड़ी हो चलिए जानते हैं ऐसे कौन से चमतकारी उपाए हैं क्यों ना हो वो आसानी से उतर जाएगी अगर आपको लगता है कि घर में नाका रात में गोज्जा का वास हो गया है तो कांच के एक बाउल में फिटकरी रखें हर 15 दिन पर फिटकरी को चेंज कर दें अगर आपको नीद की प्रॉब्लम में नीद नहीं आती आप परिशान है क्योंकि जायर सी बात है अगर किसी को रात में नीद नहीं आएगी तो उसका दिन अच्छा नहीं जाता नीद की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए अपने तक्ये की नीचे एक फिटकरी का टुकडा रखें इससे आपको नीद की समस्या से छुटकारा मिलेगा घर में अग के घर के जो जगरे चलना है वो खतम होने लगेंगे बंद होने लगेंगे वास्तो दोस को दूर करने के लिए वाश्रूम में फिटकरी एक काच्टे बावल में रखें हर 15 दिन पर उसे चेंज करते रहें घर में कैसा भी वास्तो दोस क्यों नहीं होगा वो दूर हो है उसके बाद नौमी वाले दिन मा दुर्गा को यह तीनों चीज़े चढ़ा दें फिर दसी वाले दिन यह तीनों चीज़े उठा कर बैल्ट किसी कन्या को दे दें जो फूल आपने चढ़ाये थे च्छै उसे पानी में प्रभावित कर दें और जो फिटकरी टुकड़े थ चलने लगेगा कर्ज से मुक्ति के लिए कर्ज बहुत बढ़ गया है तो आपको क्या करना है पान के पत्ते पर थोड़ी सी फिटकरी रखे थोड़ा सिंदूर रखे यह काम आपको बुद्वार वाले दिन करना है इस चीज़ का ध्यान रखे और बुद्वार की शाम को लि अच्छी लगी वीजियो लाइक करें शेयर करें मुझसे जुणने के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें फिर मिलेंगे जय माता देए